नमस्कार, सुप्रभात। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। मैं हूँ आपके साथ ऐश्वर्या। सबसे पहले नजर डालते हैं मुख्य समाचारों पर। आतंकी मसूद अजहर को बचाने फिर सामने आया चीन। अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित करने की दुनिया की कोशिशों पर चौथी बार लगाया अड़ंगा। चीन को छोड़ संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सभी सदस्य देशों ने मसूद अजहर पर बैन का किया समर्थन। कुख्यात आतंकी मसूद अजहर को लेकर चीन के रवैये पर भारत ने जताई निराशा। कहा, आतंकियों को न्याय के कटघरे में लाने के लिए जारी रहेगा प्रयास। मसूद अजहर को वैश्विक आतंकी घोषित कराने की कवायद में समर्थन करने वाले सभी देशों का जताया आभार। रफाल डील मामले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ दायर रिव्यू पिटीशन पर सुनवाई आज। सरकार ने दस्तावेज लीक होने पर कोर्ट में दाखिल किया हलफनामा। कहा, लीक गोपनीय दस्तावेजों से खतरे में राष्ट्रीय सुरक्षा। बीजेपी की शिकायत के बाद चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल के मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मांगी जमीनी हालात की रिपोर्ट। निष्पक्ष चुनाव के लिए अति संवेदनशील राज्य घोषित करने की मांग के बाद आयोग का कदम। चुनाव तैयारियों की समीक्षा के लिए राज्यों के चुनाव अधिकारियों और पर्यवेक्षकों की दिल्ली में बैठक आज। और कांग्रेस की दूसरी सूची में उत्तर प्रदेश के 16 और महाराष्ट्र के 5 उम्मीदवार समेत 21 नाम। राज बब्बर, सुशील कुमार शिंदे, श्री प्रकाश जायसवाल और प्रिया दत्त के नाम शामिल। त्रिपुरा में सीट बंटवारे को लेकर बीजेपी की आईपीटीएफ के साथ अंतिम दौर में बातचीत। आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के सरगना मसूद अजहर को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा वैश्विक आतंकवादी घोषित करने की चाह में चीन ने एक बार फिर अड़ंगा लगा दिया है। मसूद को वैश्विक आतंकी घोषित करने के प्रस्ताव पर फैसले से पहले चीन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में उसे वैश्विक आतंकी घोषित करने वाले प्रस्ताव पर तकनीकी रोक लगा दी, जबकि सुरक्षा परिषद के बाकी सभी देश मसूद पर प्रतिबंध के पक्ष में थे। संयुक्त राष्ट्र में एक राजनयिक ने कहा कि चीन ने प्रस्ताव की पड़ताल करने के लिए और वक्त मांगा है। ये तकनीकी रोक छह महीनों के लिए वैध है और इसे आगे तीन महीने के लिए बढ़ाया जा सकता है।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस की ओर से मसूद अजहर को संयुक्त राष्ट्र की आतंकियों की आ, काली सूची में शामिल करने का प्रस्ताव पेश किया गया था। 2017 में भी चीन ने अड़ंगा लगाकर जैश सरगना मसूद अजहर को वैश्विक आतंकी घोषित होने से बचा लिया था। बीते 10 साल में संयुक्त राष्ट्र में अजहर को वैश्विक आतंकी घोषित कराने का ये चौथा प्रस्ताव था। मसूद अजहर पुलवामा मामले का मास्टरमाइंड है और फिलहाल पाकिस्तान में है। और आतंकी मसूद अजहर को लेकर चीन के रवैये पर भारत ने निराशा जताई है। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि वो सभी उपलब्ध विकल्पों पर काम करते रहेंगे ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि भारतीय नागरिकों पर हुए हमलों में शामिल आतंकवादियों को न्याय के कटघरे में खड़ा किया जाए। भारत ने उन सभी देशों का भी आभार जताया है जिन्होंने अजहर को वैश्विक आतंकवादी घोषित करने की कवायद का समर्थन किया है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि सैयद अकबरुद्दीन ने एक ट्वीट में कहा कि बड़े, छोटे और कई बड़े देशों ने फिर से एक एक बड़े देश ने फिर रोक लगा दी। उन्होंने मसूद अजहर को वैश्विक आतंकी घोषित कराने की कवायद में समर्थन करने वाले सभी देशों का आभार भी जताया। और इस बीच विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने कहा है कि पाकिस्तान जब तक अपनी जमीन में से चल रहे आतंकी संगठनों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करता, तब तक भारत की उससे कोई बातचीत नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि भारत का रुख स्पष्ट है, आतंकवाद और वार्ता साथ नहीं चल सकते।
वजीर आजम पाकिस्तान से कि टेरर पे बात नहीं, एक्शन चाहिए। बातें तो बहुत बार हो चुकी और बातें बहुत बार रुक चुकी। हमने बहुत साफ कह रखा है, terror and talks can't go together, but we are ready to engage with Pakistan in an atmosphere free from terror and violence. आप करिए वो माहौल क्रिएट। आप कहते हैं कि आप शांति चाहते हैं, आप कहते हैं आप बातचीत चाहते हैं, आप टेरर पर बात करना चाहते हैं, और आपके यहाँ का टेररिस्ट जैश ए मोहम्मद हमारे यहाँ पुलवामा में आके 40 बहादुर जवानों की हत्या करके चला जाता और विद इन मिनट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं वो लोग। और आप हैं कि आपके विदेश मंत्री कहते हैं कि हाँ वो मसूद अजहर पाकिस्तान में है, मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक वो अनवेल है, लेकिन इतना बीमार है कि घर के बाहर नहीं निकल सकता।
और विदेश मंत्री ने दो टूक ये भी कहा कि अगर इमरान खान सच में शांति के समर्थक हैं तो वो आतंकी मसूद अजहर को भारत को सौंप दें।
आप लोगों को कि पाकिस्तान के बारे में इंडियन पर्सपेक्टिव को ढंग से समझ लीजिए। ये जो हमारे यहाँ आवाज शुरू हो जाती है ना, इमरान खान बहुत बड़े स्टेट्समैन हैं, इमरान खान बहुत उदारता दिखा रहे हैं, वो तो पीस चाहते हैं। मैं कहना चाहती हूं अगर इमरान खान इतने उदार हैं तो दे देना मसूद अजहर को हमें, देख लेंगे हम उनकी उदारता।
दे दे मसूद अजहर को।
और इस वक्त हमारे साथ दो मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ हैं गुरजीत सिंह, पूर्व राजदूत, और, और इस वक्त हमारे साथ आलोक बंसल, जो इंडिया फाउंडेशन के निदेशक हैं, वो भी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। एम्बेसडर सिंह, पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, चीन ने फिर से जैश ए मोहम्मद सरगना मसूद अजहर को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा वैश्विक आतंकवादी के रूप में चिन्हित करने की पहल को रोक दिया है और ये अब प्रस्ताव अगले छह महीनों के लिए डीप फ्रीज में होगा। इसका क्या मतलब है?
नमस्कार। इसका यही मतलब है कि चीन हमारे रवैये से सहमत नहीं है और अपने दोस्त पाकिस्तान का रवैया जो है उसके ऊपर वो एक रोक लगाना चाहता है और पाकिस्तान की मदद करना चाहता है। हमने जब भी चीन से कुछ मांगा है, खासकर दो बड़ी चीजें हैं, एक तो एनएसजी और एक महमूद मसूद अजहर के ऊपर पाबंदी, वो दोनों चीजों में चीन ने भारत का नजारा नहीं देखा है, उसने पाकिस्तान का नजारा देखते हुए अपनी पहल की है। तो अभी ये पिछले दस साल में ये चौथी बारी ये चीन एक ब्लॉक की तरफ जा रहा है। तो हमें भी सोचना चाहिए कि ये दस साल में क्या बदला है कि हम समझते हैं कि चीन अपना रवैया बदल लेगा। हमने चीन के साथ बहुत पहल की है, हमने पाकिस्तान के साथ बहुत पहल की है, लेकिन दोनों का रवैया बदल नहीं रहा है और दोनों की दोस्ती और दृढ़ हो रही है। इसलिए मैं नहीं समझता हूं कि चीन अपना रवैया अभी इसके ऊपर बदलने वाला है। लेकिन हम उस उस तरफ तो निराश हैं, लेकिन जो बाकी दुनिया के देश हमारे समर्थन में खुलेआम खड़े हो गए हैं और पाकिस्तान की क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, वो एक चीज बदल गई है।
हम्म।
इतने देश पहले कभी नहीं ओपनली आए कि पाकिस्तान को कहा गया कि आप टेररिज्म बंद कीजिए और ये आपकी जिम्मेवारी है।
जी।
तो ये मैं समझता हूं एक अच्छी डेवलपमेंट है हमारे लिए और इसको हमें आगे समर्थन जो है और दृढ़ करना चाहिए।
जी। जी। बंसल जी, ये आपसे भी पूछना चाहूँगी कि जैसे कि एम्बेसडर सिंह ने बताया कि अच्छी बात यह है कि जो हमें समर्थन देने वाले देश हैं उनकी वो ज़्यादा हो गए हैं, लेकिन ये जो कदम है ये भारत और चीन के संबंधों को कैसे प्रभावित करता है? क्योंकि सुषमा स्वराज बालाकोट हवाई हमले के तुरंत बाद उन्होंने बीजिंग की यात्रा की थी और उन्होंने चीनी वहाँ के जो काउंसलर हैं उनसे मुलाकात भी की थी और उस बैठक को सकारात्मक बताया गया था। लेकिन अब ये चीन कदम का जो एक कदम है उससे भारत और चीन के संबंधों पर किस तरह से असर पड़ना चाहिए?
व्यक्तिगत रूप से मैं बहुत निराश हूँ चीन के इस रवैये से, क्योंकि मुझे काफ़ी आशा थी कि इस बार चीन अपना रवैया बदलेगा और एक कुख्यात आतंकवादी मसूद अजहर को वैश्विक आतंकवादी घोषित करने में जो विश्व के अन्य राष्ट्र जिसका समर्थन कर रहे थे उनके साथ जाएगा। चीन ने जो इस बार फिर से टेक्निकल होल्ड लगा दिया है, ये छः महीने और रोकेगा, फिर उसके बाद दूसरा टेक्निकल होल्ड भी लग सकता है, फिर ब्लॉक लग सकता है, और ये चौथी बार हो रहा है जब कुछ ना कुछ चीन इसमें अड़ंगा लगा रहा है। पहले ब्लॉक कर चुका है, पहले टेक्निकल होल्ड दो लगा के फिर ब्लॉक किया, और अब ये फिर से उसने टेक्निकल होल्ड लगाया है, और वो भी एक ऐसे आतंकवादी के लिए कि जिसको दुनिया जानती है कि आतंकवादी है, जिसका, जिसकी रिहाई भारत की जेल से विमान का अपहरण करके कराई गई।
हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि अब एक समय आ गया है जब भारत को चीन को ये दिखला देना चाहिए कि ये एक एक्सेप्टेबल कदम नहीं है, और हमारी जो संवेदना है, हमारी जो सेंसिटिविटीज़ हैं इस मामले में, उसके बारे में चीन को आगाह करना चाहिए, क्योंकि चीन की जो, चीन का जो नेतृत्व है, मुझे नहीं लगता कि भारत की संवेदनशीलता को समझता है इस मामले में।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसके लिए अब मेरे ख्याल से कुछ ना कुछ ऐसा कदम उठाना चाहिए जो दिखे, विजिबल हो, या तो आर्थिक हो या राजनीतिक हो। आर्थिक कदमों में हम व्यापार में कुछ प्रबंध, प्रतिबंध लगा सकते हैं, क्योंकि चीन का हमारे से बहुत ही फेवरेबल, क्या कहते हैं, बैलेंस ऑफ जो ट्रेड है वो काफ़ी उनके पक्ष में है। हम जो उनसे आयात करते हैं वो कई गुना ज़्यादा है, हमारा निर्यात उनके यहाँ नहीं जाता। कई तरीके के नॉन टैरिफ बैरियर्स हैं, हमारा सॉफ्टवेयर, हमारी फार्मास्यूटिकल कंपनीज को उस तरीके का लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलता चाइना में जैसा कि मिलना चाहिए।
हम्म।
तो हमारे पास कई ग्राउंड्स हैं जिसके बेसिस पर हम इसके खिलाफ कुछ कदम उठा सकते हैं। या तो हम उन पर आर्थिक प्रतिबंध लगाएं, आ, क्या अब किस कारण पे लगाएंगे ये तो सोचने की बात है, क्योंकि इस वक्त चीन की अर्थव्यवस्था कॉन्ट्रैक्ट कर रही है और चीन और अमेरिका के बीच में एक वैसे ही व्यापारिक युद्ध चल रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
तो अगर इस वक्त हम कुछ करते हैं तो शायद दर्द उनको ज़्यादा हो, या अगर राजनीतिक कदम उठाना है तो हम भी राजनीतिक कदम उठा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आतंकवादी सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तान में ही होते हैं और भारत पर ही हमला करते हैं।
जी।
ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने कोई आतंक की घटना नहीं करी, लेकिन फिर भी चीन उन्हें आतंकवादी कहता है।
हम्म।
और हम अभी तक चीन की सेंसिटिविटीज़ को ध्यान में रखकर ऐसे लोगों को भारत आने की इजाज़त नहीं दे रहे थे।
हम्म।
अगर ज़रूरत पड़ती है तो जैसे वर्ल्ड उइगुर कांग्रेस के नेता हैं डोलकन ईसा, जिनको हमने पिछली बार यहाँ आने का का वीज़ा नहीं दिया था, जिनको आने नहीं दिया गया था, ऐसे लोगों को हम भी इजाज़त दे सकते हैं, जबकि उनको हिज होलीनेस दलाई लामा ने इनवाइट किया था।
जी।
तो अब कदम क्या उठाना है ये सरकार को सोचना है, पर अब मेरे ख्याल से एक समय आ गया है जब भारत सरकार को चीन को यह दिखाना पड़ेगा कि हम इससे निराश हैं और ये कदम और सामान्य व्यवहार, सामान्य राजनयिक संबंध मेरे ख्याल से नहीं चल सकते।
जी, तो ये तो बात चीन के खिलाफ कदम की हुई। एम्बेसडर सिंह, आपसे ये पूछना चाहूँगी कि नई दिल्ली ने कहा है कि आतंकवादी ने जो जितने भी हैं उनको न्याय दिलाने के लिए जो भी रास्ता होगा वो नई दिल्ली जारी रखेगी, तो ये रास्ते संभावित क्या हो सकते हैं?
जो विदेश मंत्रालय ने अपनी स्टेटमेंट दी है उस पर तीन चीजें महत्वपूर्ण हैं।
जी।
एक तो जो आपने पूछा कि हम आतंकवादी जो बाहर हैं उनके विरुद्ध क्या-क्या कदम उठाएंगे। एक कदम होता है कि संयुक्त राष्ट्र में उनको नोटिफाई किया जाए।
हम्म।
दूसरा होता है कि इंटरपोल या एमलैट के अंडर हम लोगों को पकड़े, जैसे हम यूएई और सऊदी अरेबिया से लोग अभी वापस लाए गए हैं। तीसरा होता है कि हम उनके अगेंस्ट डायरेक्ट एक्शन लें। ये कई तरह के, कई प्रकार के एक्शन हो सकते हैं। लेकिन दो महत्वपूर्ण बातें उस स्टेटमेंट में और हैं।
जी।
एक है कि पिछली बार जब चाइना ने ब्लॉक किया था तो हमने साफ चाइना का नाम लेकर कहा था कि इस देश ने हमारी आशाओं पे पानी फेरा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस बारी हमने चीन का नाम अपनी स्टेटमेंट में नहीं लिया है, हमने कहा है एक देश।
जी।
तो ये जो हमारी स्टेटमेंट है ये आगे का रास्ता खोल के रखती है कि हम चीन से कोशिश जारी रखेंगे कि वो हमारी बात को समझे और शायद आगे जाके हम उसको मना लें। इसलिए हमने दरवाजा बंद नहीं किया है, हमने पूरी उससे खिड़कियां खोल के रखी। तीसरी बात जो उस स्टेटमेंट में है कि हमने जो एक कोलिशन बनाई है बाकी देशों की, उनको हमने बड़ा आभार व्यक्त किया है।
जी। जी।
इसमें बड़ी अच्छी बात है कि Germany, Japan, Australia, Equatorial Guinea जो इस समय संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सदस्य हैं और जहां राष्ट्रपति जी ने एक विजिट भी किया है, उसने को स्पॉन्सर किया है।
जी। हम्म।
लेकिन आप देखिए कि जो रूस है उसने ये रेजोल्यूशन को स्पॉन्सर नहीं की है, लेकिन उसने कोई आपत्ति भी नहीं लगाई, तो उसको हम अपनी तरफ गिन सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल। जी।
आपत्ति सिर्फ चीन ने लगाई।
हम्म।
तो ये हमें इंटरनेशनल रैमिफिकेशन इस समय समझनी चाहिए।
ओके।
जो बंसल जी कह रहे हैं कि वो बायलैटरल बेसिस पे हम चीन को चुनौती दें, जरूर दीजिए, आप इसके लिए सज लग रहे हैं, आप चुनौती दीजिए उन्हें।
हम्म।
चीन एक जो पावर होता है उसको अच्छी तरह समझता है। अगर आप अमेरिका को देखिए, कौन समझता था कि इतनी हम ट्रेड सैंक्शन उनसे देखेंगे और चीन उसका रिएक्ट करेगा।
जी।
तो चीन को जब पावर सामने नजर आता है तो वो एक रिएक्ट देता है।
जी।
लेकिन आपको अब सोचना है कि आप किस एरिया में अपनी शक्ति चीन के सामने रख सकते हैं।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
लेकिन अगर आप विदेश मंत्रालय की स्टेटमेंट से जाएँ तो इस समय हम शक्तिशाली अप्रोच नहीं, डिप्लोमेटिक अप्रोच उनसे खुल खोला रख रहे हैं कि आगे उनसे बातचीत के जरिए।
जी जी। जी। तो डिप्लोमेटिक अप्रोच बहुत ज़रूरी है। आ, मैं दोनों मेहमानों को बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूँगी, हमारे साथ मौजूद थे और हमारी को हमारे साथ इस पूरी जानकारी साझा करने के लिए आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद। और अब खबरों में आगे बढ़ते हैं। अमेरिकी विदेश मंत्री ने दुनिया भर में मानवाधिकारों के उल्लंघन को लेकर स्टेट डिपार्टमेंट की सालाना रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट में चीन में रहने वाले उइगर मुसलमानों पर की हालात पर चिंता जताई गई है। चीन पर आरोप लगाते हुए अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने कहा है कि चीन में अगर एक शिविर में आप जाते हैं तो आप कभी बाहर नहीं निकल सकते। रिपोर्ट में कहा गया है कि क्षेत्र के अधिकारियों ने धार्मिक और जातीय पहचान मिटाने के लिए बनाए शिविरों में दो मिलियन से ज़्यादा उइगर और जातीय कजाकों और अन्य मुसलमानों को हिरासत में ले लिया गया है। पॉम्पियो ने कहा कि अमेरिका ने 1930 के दशक से इस तरह की चीज़ों को नहीं देखा है। पॉम्पियो ने ईरान, दक्षिणी सूडान की परिस्थितियों पर भी प्रकाश डाला, लेकिन शिनजियांग क्षेत्र में मुसलमान अल्पसंख्यकों के सब सदस्यों की सामूहिक नज़रबंदियों के लिए बीजिंग को दोषी ठहराया है। और अमेरिका और भारत ने कल छह अमेरिकी परमाणु ऊर्जा संयंत्रों के निर्माण समेत सुरक्षा और परमाणु सहयोग को मजबूत बनाने पर आपसी सहमति जताई। दोनों देशों ने एक संयुक्त बयान में बातें कही। वॉशिंगटन में दो दिनों तक बातचीत के बाद डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन भारत की ऊर्जा जरूरतों की आपूर्ति को लेकर गंभीर है और इसी को लेकर अमेरिकी प्रशासन भारत में छह परमाणु आधारित संयंत्र बनाएगा। और पाकिस्तान के साथ भारत आज करतारपुर गलियारे के लिए तौर तरीकों को अंतिम रूप देने पर बातचीत करेगा। अटारी वाघा सीमा के भीतर दोनों देश बातचीत करेंगे। गलियारा पाकिस्तानी शहर करतारपुर में स्थित गुरुद्वारा दरबार साहिब को पंजाब के गुरदासपुर जिले से जोड़ेगा। सरकार ने गुरु नानक की 550वीं जयंती के मौके पर करतारपुर गलियारों को शुरू करने का फैसला लिया है। लंबे समय से गुरुद्वारा करतारपुर साहिब तक आसान और आवाजाही मुहैया कराने की मांग की जा रही है।
और अफगानिस्तान की तरफ से ईरानी पोर्ट चाबहार के जरिए भारत को निर्यात की पहली खेप भारत पहुँच गई। करीब सत्तावन टन ड्राई फ्रूट और मिनरल प्रोडक्ट को पश्चिमी अफगान शहर से चाबहार पोर्ट के लिए रवाना किया गया था। ये खेप जहाज के जरिए मुंबई पहुँची। निर्यात के लिए नए रूट की शुरुआत अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ घनी ने की थी। उन्होंने कहा था कि चाबहार पोर्ट भारत, ईरान और अफगानिस्तान के बीच सहयोग का परिणाम है और ये आर्थिक वृद्धि सुनिश्चित करेगा। और रफाल डील मामले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ दायर रिव्यू पिटीशन पर आज सुनवाई होगी। रफाल केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर पुनर्विचार के लिए दाखिल याचिका को लेकर रक्षा मंत्रालय ने सुप्रीम कोर्ट में कल हलफनामा दाखिल किया। मंत्रालय की ओर से कहा गया है कि इस केस में याचिकाकर्ताओं की ओर से नत्थी किए गए दस्तावेज राष्ट्रीय सुरक्षा के लिहाज से काफी संवेदनशील हैं। और इस वक्त हमारे साथ देश रतन निगम मौजूद हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट में वकील हैं। सर, आपसे जानना चाहेंगे कि जो रफाल मामले पर की जो रिव्यू पिटिशन पर आज जो सुनवाई है और इसके दौरान केंद्र सरकार के हलफनामे का इम्प्लीमेंटेशन जो है, इम्प्लीकेशन वो क्या होगा?
देखिए, इसमें अटॉर्नी जनरल साहब ने और सरकार ने एफिडेविट में बड़ा साफ कर दिया है कि ये पुनर्विचार याचिका है जो ये इसमें कोई नया डॉक्यूमेंट्स नहीं देखा जा सकता। ये पिछली बार सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था। और ये जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो सूचना चोरी हुई है और तथ्य चोरी करके सामने सुप्रीम कोर्ट के लाने की कोशिश की जा रही है, ये राष्ट्रीय सुरक्षा के हिसाब से बहुत संवेदनशील है। और ये ऐसे डॉक्यूमेंट्स भी हैं वहाँ पर जिससे जहाज की मारक क्षमता के बारे में भी पता लगता है, जो कि हमारे दुश्मन देश को जा भी सकता है या चला भी गया होगा, हम ये जानते नहीं है क्योंकि ये पिटीशन फाइल हुई है। और ये जो तथ्य लाए गए हैं ये तोड़ मरोड़ के लाए गए हैं और पूरी सूचना भी नहीं है, तो जिससे कि भटकाने की भी कोशिश की जा रही है कोर्ट को। और ये जो सारी चीजें हैं इससे हमारे जो संबंध है दूसरे राष्ट्रों से उनके साथ भी फर्क पड़ सकता है, क्योंकि दो राष्ट्रों के बीच में अगर सीक्रेट एग्रीमेंट क्लॉजेज हैं तो उनको भी आप जग जाहिर नहीं कर सकते। तो ये राष्ट्रीय सुरक्षा की दृष्टि से हमारे संबंध हैं जो दूसरे राष्ट्रों के साथ है और हमारी जहाज की और एयरफोर्स की जो मारक क्षमता है उनके बारे में भी बड़ी संवेदनशील चीजें हैं जो कि नहीं बताई जा सकती। इसलिए सुप्रीम कोर्ट को इन तथ्यों को ध्यान में रखते हुए बहुत ही सीरियस इश्यू है ये और इसको लेना चाहिए और ये जो रिव्यू पिटीशन है इसको रिजेक्ट करना चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए, धन्यवाद। और अब नजर डालते हैं लोकसभा चुनाव से जुड़ी खबरों पर। बीजेपी की शिकायत के बाद चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल के मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मांगी जमीनी हालात की रिपोर्ट तलब की है। इससे पहले बीजेपी के प्रतिनिधिमंडल ने कल चुनाव आयोग से मुलाकात की थी और पश्चिम बंगाल को अति संवेदनशील राज्य घोषित किए जाने की मांग की थी। बीजेपी ने चुनाव के दौरान पश्चिम बंगाल के सभी बूथों पर अर्धसैनिक बलों की तैनाती की मांग की है। पार्टी ने चुनाव आयोग को कुछ अधिकारियों की सूची भी सौंप पर पक्षपात का आरोप लगाया है। बीजेपी का कहना है कि निष्पक्ष चुनाव के लिए ये बेहद जरूरी है। और चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा के लिए आज राज्यों के मुख्य चुनाव अधिकारियों और पर्यवेक्षकों की एक बैठक बुलाई है। दिल्ली में होने वाली इस बैठक में चुनाव के दौरान काला धन और अन्य अवैध सामग्री के वितरण पर निगरानी के लिए तैनात अधिकारी भी हिस्सा लेंगे। बैठक की अध्यक्षता मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा करेंगे। और लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी पूर्वोत्तर में अपनी स्थिति मजबूत करने में जुटी हुई है। इसी कड़ी में कल बीजेपी महासचिव राम माधव ने त्रिपुरा में दो लोकसभा सीटों के लिए गठबंधन सहयोगी पीपल्स फ्रंट ऑफ त्रिपुरा के साथ सीट साझा करने को लेकर चर्चा की। राम माधव ने मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव के साथ आईपीएफटी के साथ बैठक की और त्रिपुरा की दो लोकसभा सीट पर 11 और 18 अप्रैल को मतदान होना है। वहीं कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के लिए कल 21 लोकसभा सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी। इसमें सुशील कुमार शिंदे, श्री प्रकाश जायसवाल, राज बब्बर, प्रिया दत्त और संजय सिंह के नाम शामिल हैं। पार्टी ने दूसरी सूची में उत्तर प्रदेश की 16 और महाराष्ट्र की 5 सीटों पर उम्मीदवार घोषित किए हैं। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने कुछ दिनों पहले ही 11 उम्मीदवार घोषित किए थे। इसी तरह कांग्रेस उत्तर प्रदेश में अब तक कुल 27 उम्मीदवार घोषित कर चुकी है। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राज बब्बर मुरादाबाद से उम्मीदवार होंगे। पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री प्रकाश जायसवाल कानपुर से चुनाव लड़ेंगे।
और कर्नाटक में गठबंधन सरकार के भागीदार कांग्रेस और जनता दल सेक्युलर ने लोकसभा चुनाव में गठबंधन जारी कर रखने का फैसला किया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और जेडीएस के महासचिव दानिश अली ने कल कोची में मुलाकात की और चुनावी गठबंधन पर सहमति जताई। कर्नाटक में कांग्रेस और जनता दल सेक्युलर के गठबंधन में सीटों का बंटवारा भी हो गया है। राज्य में कुल 28 लोकसभा सीटें हैं, जिनमें से 20 पर कांग्रेस और 8 सीटों पर जेडीएस चुनाव लड़ेगी। और केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कल अपने ब्लॉग एजेंडा 2019 के तीसरे हिस्से में मोदी सरकार के पाँच साल के कार्यकाल को भ्रष्टाचार के खिलाफ टर्निंग पॉइंट करार दिया है। अरुण जेटली ने ब्लॉग में लिखा कि 2014 से पहले निवेशकों को भ्रष्टाचार को लेकर देश की छवि काफी खराब थी, बैंकिंग प्रणाली की स्थिति काफी नाजुक हो गई थी, देश का टैक्स बेस दुनिया में सबसे पीछे था, बिचौलियों, कर चोरी और विदेशों में संपत्ति बनाने का बोलबाला था। लेकिन साल 2014 के बाद देश में एक ईमानदार सरकार बनी जिसने भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए कई कदम उठाए। अरुण जेटली ने बताया कि देश में नैतिक परिवर्तन को सुनिश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री और उनकी सरकार ने नई कार्यप्रणाली बनाई है। इसमें कारोबारी मामलों में मंत्रियों या अधिकारियों को दखल को कम कर बाजार आधारित तंत्र के जरिए निर्णय कराने के लिए कदम उठाए गए हैं। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए लोगों को सीधा फायदा सुनिश्चित किया गया है और जाँच एजेंसियों को निष्पक्ष और पेशेवर रुख अपनाने को कहा गया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी आज केरल का दौरा करने वाले हैं। राहुल गांधी केरल में पार्टी के अपने अभियान की औपचारिक शुरुआत करेंगे। वो कोझिकोड में कार्यकर्ताओं की एक विशाल रैली को भी संबोधित करेंगे। और कांग्रेस की केंद्रीय चुनाव समिति की आज बैठक है। ये बैठक दिल्ली में यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी के आवास पर होगी। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी आज से उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार अभियान की शुरुआत करेंगी। वे लखनऊ से अपने प्रचार अभियान की शुरुआत करेंगी। प्रियंका गांधी के 21 मार्च तक उत्तर प्रदेश में रहने की अनुमान है। दुनिया भर के कई देशों द्वारा मैक्स 737 विमानों के परिचालन पर प्रतिबंध लगाने के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सभी बोइंग 737 मैक्स विमानों के उड़ान भरने पर रोक लगाने का ऐलान किया है। भारत समेत कई यूरोपीय देशों ने पहले ही अपने हवाई क्षेत्र में 737 मैक्स के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है। यूरोपियन एयरलाइंस का बोइंग 737 मैक्स विमान रविवार को एथियोपिया के अदीस अबाबा के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गया, हो गया था।
जिसमें विमान में सवार सभी लोगों की मौत हो गई थी। और अब खेल जगत से जुड़ी खबरें। ऑस्ट्रेलिया ने सीरीज के पांचवें वनडे में टीम इंडिया को 35 रनों से हरा दिया। इस जीत के साथ ऑस्ट्रेलिया ने पांच मैचों की वनडे सीरीज तीन दो से जीत ली। ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए नौ विकेट पर दो सौ बहत्तर रन बनाए। इसके जवाब में टीम इंडिया 50 ओवर में दो सौ सैंतीस रन पर ऑल आउट हो गई। Usman Khawaja man of the match और मैन ऑफ द सीरीज चुने गए। और सुबह नौ बजे में बस इतना ही। आगे विशेष में देखिए अमेरिका में एडमिशन घोटाला। नमस्कार।